नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको बताऊँगा कि SBI Yono App में आप किस तरीके से रेजिस्टेशन कर सकते हैं यह बिल्कुल नया प्रोसेस है जो मैंने यह वीडियो बनाया है वो नवंबर 2022 में बनाया है योनो रेजिस्टेशन करने के लिए मैंने जो वीडियो बनाया उसके अंदर आपके पाँ इंटरनेट बेंकिंग आईडी पासवर्ड आपके मौजूद होने चाहिए मतलब अल्रेडी अगर आप इंटरनेट बेंकिंग यूज कर रहे हैं तो फिर आप इस योनो रेजिस्टर कर पाऊगे देखिए सबसे पहले हम वीडियो देख लेते हैं सबसे पहले आप योनो रेप को उपन करेंगे योनो रेप को उपन करने के बाद आपको सब परमिशन देनी है फिर आपको करना है एक्जिस्टिंग आपको यहाँ पर existing SBA customer पर click कर देना है उसके बाद system यहाँ पर आगे बढ़ेगा next की बटन पर जैसे आप click करेंगे सारी permission allow करनी है सबसे पहले system आपकी sim को detect करेगा कि इसके अंदर जो sim है वो SBA में registered है या नहीं एक बार back confirmation होने के बाद यहाँ पर आपको आपका account number और date of birth डालना है बहर डालने के बाद आप next बटन पर click करेंगे तो system बताएगा कि आपकी already internet banking चलती है आप उससे login करें तो आप proceed की बटन पर click करेंगे यहाँ पर आप अपना username और password दोनों डाल देंगे जो आपकी internet banking के हैं submit की बटन पर click करेंगे एक OTP आपके mobile पर आएगा वो आपको यहाँ पर enter कर देना है उसके enter करने के बाद system आप से आपका 6 digit का mpin select करने को बोलेगा सबसे पहले बाद कंसेंट माँगेगा आपको next बटन पर click कर देना आप यहाँ पर आप अपनी choice का 6 digit का कोई भी mpin choose कर सकते हैं जिससे की बार-बार आपको ID password डालने की जगे mpin डालके आप open कर पाएंगे यह देखिए आपके सामने SBI UNO app open हो चुका है अब आप इसको regularly use कर सकते हैं तो friends मुझे उमीद है कि आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा प्लीज मेरा वीडियो आपको अपने WhatsApp ग्रोप पर शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवा के रखें banking related informations के लिए धन्यबाद friend